आज हम इस तरह की क्रिस्टल मोती और मोती malaji बनाएंगे जो बहुत ही खूबसूरत बनेगी और इसे बनाना भी बिल्कुल आसान है। तो हमें ये malaji बनाने के लिए चाहिए इस तरह के दो हुक चाहिए, इस तरह की गोल्डन रिंग, इस तरह के वाइट पर मोती और गोल्डन मोती, और ये क्रिस्टल मोती है ब्लू कलर के। अब हम सबसे पहले एक हुक लेंगे और उसमें इस तरह से सुई डाल के धागा लॉक कर देंगे। अब हम पहले एक गोल्डन मोती लेंगे, अब क्रिस्टल मोती ब्लू लेंगे, तीन ब्लू मोती, फिर से गोल्डन एक मोती, एक ब्लू मोती, फिर से एक गोल्डन लेंगे। अब हम वाइट मोती लेंगे, एक वाइट मोती, एक गोल्डन रिंग, फिर से एक वाइट मोती और एक गोल्डन रिंग। इस तरह से तीन वाइट मोती और दो गोल्डन रिंग लेंगे, एक गोल्डन मोती, फिर से एक ब्लू और एक गोल्डन, और फिर से तीन ब्लू मोती और एक गोल्डन। इस तरह से हमारी पहली लाइन कंप्लीट हो गई। अब हम दूसरे सिरे पे जो ये हुक है वो लगा देंगे इस तरह से।
अब हम हुक में जो सेकंड वाला होल है उसमें से सुई निकालेंगे और हमारी दूसरी लाइन स्टार्ट करेंगे। एक गोल्डन मोती, इस बार हम ब्लू मोती 4 लेंगे और फिर से एक गोल्डन, और जो हमारी पहली लाइन का गोल्डन मोती है उसमें से सुई निकालेंगे इस तरह से। इस तरह से धागा को टाइट करेंगे और अब दूसरी लाइन के गोल्डन मोती में वापस आ जाएंगे इस तरह से। और फिर से ब्लू मोती लेंगे। इस बार हम ब्लू मोती 3 मोती लेंगे। पहली लाइन में हमने एक ब्लू मोती लिया था, दूसरी लाइन में 3 ब्लू लेंगे। उसके बाद एक वाइट, एक गोल्डन रिंग, एक वाइट, एक गोल्डन रिंग और एक फिर से एक वाइट। जैसे पहली लाइन में किया था वैसे ही 3 वाइट मोती और 2 गोल्डन रिंग इस तरह से। अब फिर से एक गोल्डन मोती और 3 ब्लू मोती लेंगे और फिर से एक गोल्डन। और अब जो हमारी पहली लाइन वाला गोल्डन मोती था उसमें से इस तरह से सुई निकालेंगे और हमारी दूसरी लाइन के गोल्डन मोती में से इस तरह से निकल जाएंगे। अब हम ब्लू मोती लेंगे, 4 ब्लू मोती लेंगे, एक गोल्डन। अब हम हुक का जो दूसरा होल है उसमें से सुई निकालेंगे। अब हम हुक के तीसरे होल में निकल जाएंगे इस तरह से। अब हम फिर से एक गोल्डन मोती लेंगे और इस बार हम 5 ब्लू मोती लेंगे। पहली में 3, दूसरी में 4 और तीसरी में 5। अब फिर से एक गोल्डन मोती और जो सेकंड लाइन का गोल्डन मोती है उसमें से सुई डालेंगे और हमारी थर्ड लाइन में से निकल जाएंगे।
अब फिर से ब्लू मोती लेंगे। इस बार हम 5 ब्लू मोती लेंगे और एक गोल्डन मोती, फिर से वाइट मोती, गोल्डन रिंग, वाइट मोती और गोल्डन रिंग, इस तरह से। फिर से एक गोल्डन मोती लेके 5 ब्लू मोती ले लेंगे, जैसे आगे किया वैसे ही। और एक गोल्डन मोती लेके जो हमारी दूसरी लाइन है उसके गोल्डन मोती में से निकल जाएंगे। इस तरह से गोल्डन मोती में से निकल जाएंगे और तीसरी लाइन के मोती में आ जाएंगे। अब हम ब्लू मोती लेंगे 5 और एक गोल्डन लेंगे। इस तरह से हुक में से निकल जाएंगे। हमारी तीनों लाइन कंप्लीट। अब हम जो हुक का छेड़ा है उसमें से फिर से जो तीसरी लाइन वाले गोल्डन और ब्लू मोती है उसमें से सुई निकाल देंगे इस तरह से। अब हम एक गोल्डन मोती लेंगे और जो तीसरी लाइन का गोल्डन मोती है उसमें से इस तरह से सुई निकालेंगे और हमारे नए मोती में आ जाएंगे। अब हम वहाँ पे एक गोल्डन, एक ब्लू, एक गोल्डन, एक ब्लू, फिर से एक गोल्डन, एक ब्लू, गोल्डन और ब्लू इस तरह से मोती लेंगे। और अब हम वाइट मोती लेंगे, white, golden ring, white, golden ring, फिर से वाइट, 3 वाइट और 2 गोल्डन रिंग। और इस साइड में भी फिर से एक गोल्डन, एक ब्लू, एक गोल्डन, एक ब्लू, इस तरह से मोती लेंगे। इस तरह से मोती लेके जो तीसरी लाइन का गोल्डन मोती है उसमें से सुई डालेंगे इस तरह से।
और फिर चौथी लाइन के गोल्डन मोती में से निकल जाएंगे। तो हमारी चौथी लाइन कंप्लीट हो गई, देख सकते हैं। अब हम सुई को जो तीसरी लाइन वाले ब्लू मोती है उसमें से पसार करके हुक तक ले जाएंगे इस तरह से, और हुक में हम गांठ लगाएंगे। गांठ लगा के हम धागा कट कर देंगे इस तरह से। तो आप देख सकते हो हमारी malaji कंप्लीट हो गई है। इसे बनाना बिल्कुल आसान है और ये बहुत ही खूबसूरत बनी है। तो आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो कमेंट करें, मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे ही नए नए malaji के वीडियो देखने के लिए मेरी चैनल पे आते रहे।